चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हमारे नए वीडियो की सभी अपडेट्स मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं कि आज आपकी राशियां क्या संकेत दे रही हैं और आपका दिन कैसा रहने वाला है। पहले शुरू करते हैं आज के पंचांग से। आज 25 नवंबर 2024 दिन सोमवार है। अगहन मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि रात तीन बजकर छब्बीस मिनट तक मान्य रहेगी। इसके बाद षष्ठी तिथि शुरू होगी। पुष्य नक्षत्र सुबह पांच बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। इसके बाद अश्लेषा नक्षत्र का आरंभ होगा। आज का राहु काल यानी दिन का सबसे अशुभ समय सुबह आठ बजकर सत्तावन मिनट से दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। वहीं आज का अभिजीत मुहूर्त यानी दिन का सबसे शुभ समय दोपहर ग्यारह बजकर पचास मिनट से बारह बजकर बत्तीस मिनट तक होगा। आज चंद्रमा कर्क राशि में गोचर करेगा, जबकि सूर्य वृश्चिक राशि में स्थित रहेंगे। 25 नवंबर 2024 सोमवार का यह विशेष विवरण। आज का दिन आपको विभिन्न विचारों और नए अवसरों के कारण थोड़ा उलझा हुआ महसूस हो सकता है। कई ताकतें आपका ध्यान अपनी ओर खींचने की कोशिश करेंगी। हर किसी को खुश करने की कोशिश में खुद को न थकाएं। इस समय अपने दिल की आवाज सुनना आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा, भले ही यह फिलहाल सही न लगे। रिश्तों को लेकर स्थिति थोड़ी जटिल हो सकती है। अपने संबंधों को बनाए रखने के लिए पूरी कोशिश करें, लेकिन अगर जरूरी हो तो उन्हें जाने देने के लिए भी तैयार रहें। आपकी मेहनत इस समय ध्यान आकर्षित कर रही है और सराहना की जा रही है। आज का दिन मेहनत का फल देने वाला है और आपको अपने प्रयासों का सुखद परिणाम मिल सकता है। हालांकि धन की आवक आपके लिए चिंता का कारण बन सकती है, क्योंकि अपनी योजनाओं या परियोजनाओं के लिए निवेश या धन की आवश्यकता महसूस होगी। ध्यान रखें, शब्द बोलने से पहले आपके नियंत्रण में होते हैं, लेकिन एक बार बोलने के बाद आप उनके प्रभाव में आ जाते हैं। आज इस राशि में स्थित शनि आपके मन को धर्म और अध्यात्म की ओर प्रेरित कर सकते हैं। आप परलोक और गहरी आध्यात्मिक बातों में रुचि ले सकते हैं। कामकाज के लिहाज से दिन लाभकारी रहेगा। कार्यक्षेत्र में आर्थिक लाभ मिलने के साथ साथ कोई पुरानी समस्या भी हल हो सकती है। इसके अलावा सामाजिक गतिविधियों में आपकी भागीदारी बढ़ सकती है, जिससे सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा। आज का दिन सावधानी से बिताने की आवश्यकता है, विशेष रूप से बिजली के उपकरणों का उपयोग करते समय। जोखिम भरे कामों से बचें। लव लाइफ में कुछ मतभेद उभर सकते हैं, इसलिए धैर्य और समझदारी से काम लें। आज का दिन आपके लिए मिश्रित परिणाम लेकर आएगा। सामाजिक गतिविधियों में आपकी सक्रिय भागीदारी रहेगी और आपके कार्यों की सराहना भी होगी।
किसी अजनबी के साथ लेन देन से बचें, क्योंकि यह आपके लिए हानिकारक हो सकता है। अगर कोई पारिवारिक मामला लंबे समय से अटका हुआ है तो उसके सुलझने की संभावना है। महत्वपूर्ण निर्णय लेते समय अनुभवी व्यक्तियों से सलाह लेना फायदेमंद रहेगा। आपका दिन अधिकतर समय सामाजिक और धार्मिक कार्यों में व्यतीत होगा। साथ ही किसी भरोसेमंद व्यक्ति की मदद से आपकी कोई बड़ी समस्या का समाधान भी निकल सकता है। अविवाहित लोगों के लिए विवाह से जुड़ी खुशखबरी मिलने की संभावना है, जिससे घर परिवार में उत्साह का माहौल रहेगा। आपको न केवल अपनी जीवन शैली में बल्कि परिवार के सदस्यों की दिनचर्या में भी बदलाव लाने की आवश्यकता होगी। हालांकि आज अपेक्षा से अधिक धन खर्च हो सकता है, इसलिए खर्चों पर नियंत्रण रखना जरूरी है। धन संबंधी मदद करते समय सामने वाले की जरूरतों को अच्छी तरह समझ लें। मौजूदा समस्या को ठीक से न समझने पर अनावश्यक जोखिम उठाना पड़ सकता है। जो काम आपने शुरू किया है उस पर ध्यान केंद्रित करें और इसे जारी रखने का प्रयास करें। कॉन्ट्रैक्ट या अनुबंध से जुड़े काम करने वालों को विशेष सतर्कता बरतनी चाहिए। आपके और आपके पार्टनर के बीच विवाद की स्थिति बनी रह सकती है, इसलिए संवाद और समझदारी से समस्या का हल निकालें। स्वास्थ्य के लिहाज से पेट में जलन या एसिडिटी की समस्या हो सकती है, इसलिए खानपान पर विशेष ध्यान दें। कार्य विस्तार के साथ आज धन की आवक बेहतर रहेगी और आपको नए प्रोजेक्ट्स या काम के प्रस्ताव भी मिल सकते हैं। विवादित मामलों में आपका पक्ष मजबूत रहेगा और स्थायी संपत्ति से आय के नए स्रोत भी विकसित होने की संभावना है। व्यापार में प्रगति और नौकरी में अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होगा, जिससे आपके कामकाज में तेजी आएगी। हालांकि इस बात का ध्यान रखें कि किसी के कहने पर जल्दबाजी में कोई महत्वपूर्ण निर्णय न लें। रुपयों और पैसों के लेन देन में विशेष सतर्कता बरतें, क्योंकि लापरवाही से नुकसान हो सकता है। साथ ही संतान का समय समय पर मार्गदर्शन करते रहें ताकि वे सही दिशा में आगे बढ़ सकें। अब बात करते हैं लव लाइफ की। पारिवारिक माहौल सुखद और व्यवस्थित रहेगा। युवा वर्ग को ध्यान रखना चाहिए कि किसी विपरीत लिंग व्यक्ति के प्रति आकर्षण आपको अपने लक्ष्य से भटका सकता है। आपके प्रेम संबंधों में कुछ भ्रम और अनसुलझी स्थिति बनी रह सकती है, जिससे आप अपने साथी के कार्यों और उनके इरादों को सही से समझ नहीं पाएंगे। इस कारण आपको बेचैनी और असंतोष की भावना भी महसूस हो सकती है। ध्यान रखें, समय के साथ सब कुछ सही होगा और आपको यह समय देना जरूरी है। जल्दबाजी में फैसले लेने से कोई सकारात्मक परिणाम नहीं मिलेगा। स्थिति को धीरे धीरे सुलझाएं और यह खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। प्रेम जीवन में आने वाली समस्याओं का सामना पूरे आत्मविश्वास और सच्चाई से करें और आपसी गलतफहमियों को जितनी जल्दी हो सके दूर करें।
जब आप दोनों साथ मिलकर समस्याओं का समाधान करेंगे, तब आपका जीवन खुशहाल और सुंदर रहेगा। जो चीजें आपको खुशी और शांति देती हैं, उन्हें अपने दिल में संजो कर रखें। आज आपका ध्यान पूरी तरह से आपके महत्वपूर्ण कार्यों पर केंद्रित रहेगा और आपकी मेहनत का संतोषजनक परिणाम मिलने की संभावना है। समस्याओं का साहसपूर्वक सामना करें और इस दौरान आपका पार्टनर भी आपको पूरा सहयोग देगा। अपने साथी की इच्छाओं का भी ध्यान रखें और याद रखें कि आपका आत्मविश्वास और समझदारी आपको हर डर, चोट और निराशा से दूर रखेगा। करियर के मामले में नए पेशेवर अवसर या पैसे से जुड़े बदलाव आपके लिए नए रास्ते खोल सकते हैं। परिणामों की चिंता किए बिना आगे बढ़ने के लिए यह समय अनुकूल है। सार्वजनिक मामलों में ज्यादा न उलझकर अपनी मंजिल पर ध्यान केंद्रित करें। वर्तमान समस्याएं धीरे-धीरे आपके सफलता के रास्ते को आसान बनाएंगी। हालांकि आज कुछ चीजें या बातें आपको मानसिक रूप से परेशान कर सकती हैं। आज पैसा आपकी सबसे बड़ी चिंता का कारण बन सकता है, इसलिए अपनी प्राथमिकताओं को समझना और योजनाओं पर अच्छे से काम करना जरूरी है। आपको आज कुछ समय अकेले बिताकर खुद को जानने की इच्छा हो सकती है। विचारों और कार्यों के बीच संतुलन बनाए रखने के लिए इन दोनों के लिए समय का सही प्रबंधन करें। यदि आप सतर्क और जागरूक रहते हुए अपने कार्यों पर ध्यान केंद्रित करेंगे तो आप अपनी व्यक्तिगत जीवन में सुधार ला सकते हैं। दूसरों की चिंताओं को समझने की कोशिश करें और यह स्पष्ट करें कि आप क्या चाहते हैं और वे क्या चाहते हैं। अतीत में किए गए निवेश से जुड़ी गलतियों का खामियाजा अब आपको भुगतना पड़ सकता है, लेकिन अपनी समझदारी और सही दिशा से आप स्थिति को संभाल सकते हैं। व्यवसाय में आज नए बदलाव आ सकते हैं जो आपको लाभ देंगे। हालांकि लेन देन से संबंधित गतिविधियों को आज स्थगित रखना बेहतर रहेगा। प्रॉपर्टी से जुड़े कामों में पेपर वर्क को अत्यधिक सावधानी से करें। एक साथ कई तरह की समस्याएं सामने आ सकती हैं, जिनमें काम से जुड़ी भी चुनौतियां हो सकती हैं। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपकी सेहत सामान्य रहेगी, लेकिन रक्तचाप और थायराइड जैसी समस्याएं बढ़ सकती हैं। समय पर दवाइयां लेना जरूरी रहेगा और अत्यधिक व्यस्त दिनचर्या से बचें। फिटनेस और स्वास्थ्य से जुड़ी गतिविधियों को गंभीरता से लें, क्योंकि वे आपकी सेहत के लिए महत्वपूर्ण हो सकती हैं। हालांकि आप अपने भोजन को लेकर जागरूक रहते हैं, जो आपके स्वास्थ्य में मदद करेगा। पिछले कुछ दिनों से आप अपने काम में व्यस्त होने के कारण जंक फूड का सेवन कर रहे हैं। हालांकि काम का दबाव अभी भी कम होने वाला नहीं है, लेकिन फिर भी आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखते हुए आराम करने और स्वस्थ भोजन की आदतें अपनाने की कोशिश करनी चाहिए। Aaj Ka Rashifal आपकी राशि के लिए खास संकेत लेकर आया है।
ग्रहों की स्थिति यह बता रही है कि आज पर्सनल फाइनेंस की योजना बनाना और निवेश से जुड़ी रणनीतियों पर विचार करना आपके लिए लाभकारी रहेगा। यदि आप क्रेडिट कार्ड से संबंधित किसी नई योजना पर काम करने का विचार कर रहे हैं तो आज का दिन इसके लिए उपयुक्त है। साथ ही इंश्योरेंस पॉलिसी लेने या अपनी पुरानी पॉलिसी को अपडेट करने के लिए भी आज का समय उपयुक्त है। आपकी राशि यह भी संकेत देती है कि रियल एस्टेट में निवेश से लंबे समय में अच्छा लाभ मिल सकता है। अगर आप एफिलिएट मार्केटिंग या डिजिटल मार्केटिंग से जुड़ा कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करने का विचार कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए बेहद शुभ हो सकता है। आज का दिन क्रिप्टोकरेंसी में निवेश करने के लिए थोड़ा सतर्क रहने का है, लेकिन यदि आप सही जानकारी के साथ निवेश करते हैं तो यह फायदेमंद साबित हो सकता है। यदि आप लग्जरी लाइफस्टाइल से जुड़ी कोई योजना बना रहे हैं तो इसे आज ही लागू करने का समय सही है। आपकी राशि यह भी बताती है कि बिजनेस स्टार्टअप्स के लिए आज किए गए प्रयास भविष्य में सफलता दिला सकते हैं। साथ ही ऑनलाइन पैसे कमाने के नए अवसरों की खोज और ई कॉमर्स टिप्स पर काम करने के लिए आज का दिन बहुत उपयुक्त है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से ग्रहों की स्थिति यह संकेत देती है कि हेल्थ सप्लीमेंट्स और फिटनेस प्रोग्राम्स को अपनाने से आपकी सेहत में सुधार होगा। यदि आप यात्रा की योजना बना रहे हैं तो आज ट्रैवल हैक्स का उपयोग करके अपनी यात्रा को आरामदायक और किफायती बना सकते हैं। जो लोग तकनीकी क्षेत्र में काम कर रहे हैं उनके लिए आज का दिन खास है, क्योंकि गैजेट रिव्यूज और टेक ट्यूटोरियल्स से जुड़ी नई जानकारी आपके करियर को एक नई दिशा दे सकती है। आज के ग्रहों के संकेत हैं कि करियर डेवलपमेंट और ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म से संबंधित किसी कोर्स को शुरू करना आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। यह समय नई स्किल्स सीखने और उन्हें अपने कार्य में लागू करने का है। कुल मिलाकर आज का दिन आपके लिए कई शुभ संकेत और नई संभावनाएं लेकर आया है, इसलिए इन्हें अपनाकर अपने जीवन को नई दिशा देने का प्रयास करें। आज का उपाय, आज आप सफेद चावल, चीनी या दूध का दान करें। इससे मानसिक शांति और सुख समृद्धि मिलेगी। चावल और दूध से बनी खीर का सेवन करें और परिवार के साथ बांटें। यह चंद्रमा से संबंधित दोषों को दूर करता है। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और आपका दिन शुभ हो।